हेलो दोस्तों, आज हम कढ़ी की रेसिपी बनाएँगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो ये मैंने एक छोटी कटोरी बेसन ले लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बड़ी कटोरी दही। तो आप दही की जगह पर छाछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो दही हम बेसन से थोड़ा ज़्यादा लेंगे, आप जितना भी खट्टा पसंद है आप ले सकते हैं। अब इसमें मसाले डाल देंगे, थोड़ी हल्दी डाल दी है, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया है और अब इसमें तीखे के लिए हम थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो ये देखिए अपने स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें मसाले सारे डाल दिए हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक ऐड करेंगे। तो आप जितना भी मतलब अपने अकॉर्डिंग नमक इसमें डाल सकते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ें हम इसमें डाल दी है। अब यहाँ पर हमें और कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आप चाहो तो जैसे भी इसको मिक्स कर सकते हैं, चम्मच से या विस्कर से, जैसे भी आपको आसान लगे। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसको मिक्स कर कर स्मूथ सा हम इसका बैटर बनाकर रेडी कर देंगे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बिल्कुल स्मूथ सा बैटर बनकर रेडी हो गया है। इससे क्या होता है कि इसमें लम्स नहीं पड़ते हैं और बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएगा। उसके बाद ही इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यहीं पर हम बहुत सारा पानी ऐड कर देंगे। और जितना भी देखिए अच्छे से हम पानी ऐड करके और फिर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें। तो ये देखिए स्मूथ सा हमारा ये बैटर बनकर रेडी हो जाएगा। और ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से मैं बताने वाली हूँ। अगर आप बिगनर्स हो तो आप इसे कढ़ी को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। आपको कोई चॉपिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा कुछ अलग से मसाले वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए यहीं पर हमने सारे मसाले डाल दिए थे। तो ये हमारा बैटर बिल्कुल अच्छे से बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए इसका हम तड़का रेडी कर लेते हैं। कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने तेल डाल दिया है। तेल जैसे ही गर्म होगा इसमें राई, जीरा, धनिया और थोड़ा सा अजवाइन, जो भी हो सारी चीज़ें इसमें हम तड़के के लिए ऐड कर देंगे। तो ये देखिए अच्छे से ये तड़क जाएगा और उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा मैं इसमें सिर्फ थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डालूँगी। इसमें कोई भी लहसुन प्याज कुछ भी नहीं ऐड करूँगी मैं, और बिना उसके भी हमारी जो कढ़ी है बहुत ही टेस्टी बनेगी। और ये देखिए कढ़ी पत्ता तो हम ज़रूर डालेंगे, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट हो जाता है कढ़ी का। तो ये देखिए अच्छे से डालने के बाद सारा पक गया है हर चीज़। अब इसमें हम थोड़ी सी हींग डाल देंगे। तो बस ये देखिए बस इतनी ही चीज़ें डलेंगी इसमें और जो हमारी कढ़ी है बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है। और कोई भी हम इसमें चॉपिंग करके प्याज लहसुन कुछ भी नहीं डालेंगे, टमाटर वगैरह कुछ नहीं ऐड करेंगे। तो ये देखिए सब चीज़ डाल दी है, अच्छे से पक गया है ये। और ये जो बैटर बनाया था हमने ना बेसन का, इसमें हम डाल देंगे।
और देखिए डालने के बाद अब इसमें आपको जितना भी इससे गाढ़ा ज़्यादा लगता है तो इसमें पानी अभी हम बहुत सारा डालेंगे, क्योंकि जैसे जैसे पकता जाएगा तो ये बहुत ही गाढ़ा हो जाता है। तो इसीलिए और पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे जिससे कि ये अच्छे से धीमी आंच पर ये धीरे धीरे करके ये अच्छे से पकेगा। और ये देखिए इसको हम चलाएंगे। और जैसे कि होता है कि कोई दही बना मतलब दही की या लस्सी की, जिससे भी आप मतलब कढ़ी बनाते हो तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, जो भी अवेलेबल आप उससे बना सकते हो। और कई की प्रॉब्लम होती है कि उनकी जो कढ़ी होती है वो फट जाती है, तो उसका एक ही सॉल्यूशन है, जैसे कि आप इसमें डालते हो बैटर तो इसको आपको कंटिन्यू चलाते रहना है। जैसे एक चम्मच से भी आप चला सकते हो, कलछुल से, जिससे भी। तो इसका एक उबाल आ जाए अच्छे से, उसके बाद इसे हमें छोड़ना है और उबाल आने तक इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। इससे क्या होगा कि जो हमारी जो कढ़ी है बहुत ही क्रीमी सी बनकर रेडी होती है और बिल्कुल भी फटेगी भी नहीं आपकी कढ़ी। और ये देखिए इस तरीके से स्मूथ सा क्रीमी सी जो होती है ना कढ़ी, उस तरीके से बनकर रेडी होती है। तो ये देखिए अच्छे से इसको मैं चलाऊंगी बहुत, जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाएगा। आप गैस की फ्लेम को तेज़ भी कर कर इसको कर सकते हो। तो ये देखिए अच्छे से मैंने चला दिया है और अब इसको हम पकने के लिए छोड़ देंगे और धीरे-धीरे करके इसमें बीच में हम चलाते भी रहेंगे ताकि ये तले में भी ना बैठे और ये अच्छे से मिक्स होता रहे। तो ये देखिए इसमें थोड़े से पानी की और ज़रूरत पड़ रही है। मैंने इसमें ऊपर से थोड़ा गर्म पानी ही ऐड किया है, ठंडा नहीं डाला, ताकि इसका जो टेम्परेचर मेंटेन रहे। अगर आपको जैसे कढ़ी थोड़ी ज़्यादा गाढ़ी लगती है तो हम ऊपर से गर्म पानी इसमें डाल सकते हैं और इसको चलाते रहेंगे। तो ये देखिए, देख सकते हैं बहुत ही आसान होता है कढ़ी बनाना और इस तरीके से आप बना सकते हैं। अगर आप बिना प्याज लहसुन के बनाना चाहते हैं तो इस तरीके से बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगती है। और जैसे इसमें हम कढ़ी डालेंगे, कढ़ी में जैसे पकौड़ी डालेंगे तो आप कोई सी भी पकौड़ी इसमें डाल सकते हैं, प्याज की या बेसन की, जो भी आप मतलब पसंद करते हैं। तो ये देखिए हम चलाते रहेंगे ताकि साइड से जमे ना। इससे क्या होता है, चला मतलब चलाते चलाते बनाने से जो हमारी कढ़ी है बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही क्रीमी सी बनकर रेडी होती है। देखिए जितना पानी चाहिए था मैंने उतना पानी इसमें डाल दिया। मैंने गर्म पानी ही इसमें डाला है, ठंडा बिल्कुल नहीं डालना, वरना इसका टेम्परेचर फिर डाउन हो जाता है। देखिए इस तरीके से अब ये थोड़ी सी पतली है, धीरे धीरे के हम इसे गाढ़ा करेंगे और इसको हमें बहुत ज़्यादा भी गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि जब कढ़ी हमारी बन जाती है उसके बाद जब हम इसको छोड़ते हैं तो ये बहुत गाढ़ी हो जाती है। तो उस हिसाब से रखना है, मतलब जैसा भी आप खाना पसंद करते हैं, जितनी गाढ़ी आप कढ़ी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से हम इसका रखेंगे टेक्सचर। तो ये देखिए और चलाते रहेंगे। आप जितना चला चला कर बनाओगे ना कढ़ी उतनी ही अच्छी बनकर रेडी होगी।
तो बस इसको हम धीमी आंच पर पकने देंगे। तो ये देख सकते हैं टेक्सचर इसका बहुत ही अच्छे से कढ़ी बनकर रेडी हुई है। तो ये देखिए और अच्छे से इसमें उबाल भी आ गया है और हमारी कढ़ी इस तरीके से अच्छे से बनकर रेडी हो चुकी है। और बस धीमी आंच पर इसको हम इस तरीके से पकते रहेंगे, चला पकने देंगे और चलाते रहेंगे। और ये देखिए इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। तो घर में जो नॉर्मल मसाले होते हैं वही डालकर हमने इसे बनाया है और इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा होता है। ये देखिए जो बिगनर्स है वो तो बहुत ही आसानी से इसे बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सा उबाल आ रहा है कढ़ी में। और इस तरीके से और जैसे जैसे उबाल आता जाए तो आप मतलब बीच बीच में इसको चलाते रहें। तो ये देखिए कढ़ी हमारी बहुत ही अच्छे से बन रही है और ये देखिए फाइनल टेक्सचर हमारी कढ़ी अच्छे से पक चुकी है। तो मैं इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं करूँगी क्योंकि इसको अभी हम रखेंगे थोड़ी देर के लिए। जब ये थोड़ी ठंडी होती है तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी हो जाती है, तो उसी हिसाब से इसे हम थोड़ा पतला करके ही रखेंगे। तो ये देख सकते हैं इसमें मैं प्याज की पकौड़ी डाल रही हूँ। तो आपको जो भी पसंद हो आप वो डाल सकते हैं। मुझे प्याज की पकौड़ी बहुत ज़्यादा पसंद होती है कढ़ी में, तो मैं यही डालती हूँ। आप बेसन की पसंद है आप बेसन की भी डाल सकते हैं। तो देखिए ऑलमोस्ट सारी बन चुकी है और हमारी जो कढ़ी है बहुत गर्म भी है। तो पकौड़ी डालने के बाद ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। इसको हम ढक कर थोड़ी देर के लिए रख देंगे और अच्छे से हमारी जो कढ़ी के साथ पकौड़ी बनकर रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी सी हमारी जो कढ़ी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसी तरीके से आप भी इसको एक बार स्टेप बाय स्टेप मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना और आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। अगर आप बिगनर्स हैं तो आपके लिए तो ये बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इसमें कोई चॉपिंग कुछ भी यूज़ नहीं करी है मैंने। कोई प्याज लहसुन अगर आप नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप इस ट्रिक से एक बार ज़रूर ट्राई करना। देखिए बस ये थोड़ा सा उबाल आ जाएगा और फिर उसके बाद इसको हम ना ढक कर रख देंगे ताकि जो हमने कढ़ी डाली है, हम कढ़ी शुरू में नहीं डालेंगे, अच्छे से हमारी पक जाएगी तभी उसके बाद हमें लास्ट में ही डालना है क्योंकि गर्म रहती है और फिर हमारी जो पकौड़ी है अच्छे सॉफ्ट हो जाती है। तो ये देखिए अच्छे से उबाल आ चुका है। बस अब ज़्यादा मैं इसको नहीं पकाऊंगी और इस तरीके से ये देखिए टेक्सचर आप देख सकते हैं, इतना ही रखना है आपको, बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा नहीं करना है। और हम चलाते रहेंगे इसको, थोड़ा सा चला चला के बनाएंगे और ये बहुत ही क्रीमी सी बनकर रेडी होगी। तो इस तरीके से देखिए आप भी इसे ट्राई करना। ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इसका कलर भी आया है और बहुत ही कम चीज़ों से ये बनकर रेडी हो गई है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो इस तरीके से आप बच्चों को भी दे सकते हैं। जैसे बच्चे होते हैं कि मतलब चॉप करे हुए प्याज टमाटर नहीं खाते हैं, लहसुन वगैरह, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए कढ़ी मेरी बनकर रेडी हो गई है। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय दोस्तों।